Hello friends, so welcome to Free Ki Pathshala. तो आज की हमारी वीडियो है +1 statistics का चैप्टर हम कर रहे हैं presentation of data. तो उसमें हमने सबसे पहले स्टार्ट किया था tabulation. तो उसके पहले मैं videos बना चुका हूँ +1 इंट्रोडक्शन, मतलब statistics की इंट्रोडक्शन पे। इसके बाद सेंसस एंड सैम्पलिंग किया था, कलेक्शन के मेथड किए थे, ऑर्गेनाइजिंग ऑफ डाटा किया था। तो इसके बाद हम जो कर रहे हैं पोर्शन उसमें है presentation of data through tabulation, through diagram, through graphs. तो उसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आप पूरे चैप्टर को, एक एक टॉपिक को आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो अगर आप videos देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट में जाइए या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, वहां से जाके प्लेलिस्ट में जाके आप सारी videos वॉच कर सकते हो। मेनली सारी videos मैंने पूरी की पूरी एक्सप्रेस कर रखी है कि कैसे कैसे क्या क्या होगा। तो यहाँ पे आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा वो है different types of our tables. वैसे आपने मेनली देख ही लिया होगा थंबनेल पे भी, डिफरेंट टाइप्स ऑफ टेबल्स में आज काइंड्स ऑफ टेबल्स हम करने वाले हैं, जिसमें कि पूरा का पूरा आज ओवरव्यू करेंगे, जितना हमसे ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है पूरा मैं आपको एक्सप्रेस करने की कोशिश यहाँ पे करूंगा। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो सबसे पहले तो जाइए नीचे लाल बटन को दबा के चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबाइए ताकि हर एक नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा है according to the purpose, general purpose या फिर स्पेशल पर्पस। तो देखिए यहाँ पे है अकॉर्डिंग टू the purpose में सबसे पहला जनरल पर्पस टेबल। तो जनरल पर्पस टेबल वो टेबल होता है जो कि जनरली गवर्नमेंट के द्वारा बनाया जाता है या फिर उसकी अथॉरिटीज के द्वारा बनाया जाता है और पब्लिक को शो किया जाता है। मेनली ये अथॉरिटीज अपने टेबल को बना के, अपनी रिपोर्ट्स को बना के पब्लिक को शो कर देती है, मतलब ये पब्लिक के फायदे के लिए बनाया जाता है। तो इसमें कौन कौन सी अथॉरिटीज आती हैं, जैसे CSO, RBI, BECIL आ गई। तो ये कंपनीज, ये अथॉरिटीज ये क्या करती हैं, ये मेनली रिपोर्ट्स बनाती हैं, ये डाटा प्रेजेंट करती हैं पब्लिक को, पब्लिक इंटरेस्ट के लिए मेनली ये डाटा होता है। सो यहाँ पे it includes the information of the general purpose for the whole public. These are also known as reference tables. तो इनको हम रेफरेंस टेबल्स भी कहते हैं। किसको रेफर करने के लिए? पब्लिक को रेफर करने के लिए कि ये हम चीजें सारी ला रहे हैं। जैसे कि अभी जीएसटी अथॉरिटी, जीएसटी पोर्टल के द्वारा कुछ टेबल्स एक्सप्रेस किए जाते हैं हर बार जब भी वो अपने टैक्स रेट में कुछ ना कुछ चेंज करते हैं, ताकि मेनली जो वकील हैं, जो सीएस हैं, उनको पता चल सके कि क्या क्या चेंजेस आई हैं, ताकि वो अपनी पब्लिक को, अपने करीबियों को बता सके कि ये वाली चेंजेस सारी आ चुकी हैं रेट्स में। तो यहाँ पे सेकंड हमारा है स्पेसिफिक पर्पस टेबल, जो कि बनाया जाता है किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए, जिसमें कि पूरी की पूरी पब्लिक को शो नहीं किया जाता, सिर्फ एक पर्टिकुलर पर्पस होता है। जैसे कि रिसर्च नोट्स तैयार किए जाते हैं। कोई भी मान लो कंपनी, प्राइवेट कंपनी है या गवर्नमेंट कंपनी है, वो रिसर्च नोट तैयार कर रही है, मान लो एलियंस पे रिसर्च नोट तैयार कर रही है, तो वो सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिक पर्पस के लिए हो रहा है। तो यहाँ पे कहते हैं these tables are constructed for any particular purpose, these are also called the text tables या फिर समरी टेबल्स उनको कहते हैं, जिसमें कि ज्यादा अमाउंट ऑफ डाटा नहीं रहता, मेन मेन बातें ही रहती हैं। तो आगे आ गया according to construction. According to construction में सबसे पहले तो हमारे पास है सिंपल और वन वे टेबल। देखो सिंपल और वन वे टेबल में क्या कहते हैं कि एक ऐसा टेबल जिसमें सिर्फ एक वे ऑफ डाटा होगा, एक टाइप ऑफ डाटा होगा, एक ही एट्रीब्यूट होगा, तो उसको कहते हैं सिंपल या one way table. So in this type of the table data is presented through one way या फिर under the one basis only. तो जैसा कि मैंने यहाँ पे आपको शो किया है, सबसे पहले मार्क्स दे दिए 0 से 15, 15 से 30, 30 से 45। इसके बाद उनके मार्क्स के रिगार्डिंग आगे फ्रीक्वेंसी दे दी, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दे दिए। तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जैसे कि 7 है जिन्होंने 0 से लेके 15 तक मार्क्स अचीव किए हैं, फिर 21 स्टूडेंट्स ने 15 से 30 तक किए हैं, फिर 9 स्टूडेंट्स ने 30 से 45 किए हैं। तो इस तरह से फ्रीक्वेंसी दे दी जिसमें सिर्फ और सिर्फ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, उनकी आगे डिस्ट्रीब्यूशन बॉयज एंड गर्ल्स में नहीं की गई, तो इसीलिए इसको सिंपल और वन वे टेबल कहते हैं। तो आगे है यहाँ पे कॉम्प्लेक्स टेबल्स। कॉम्प्लेक्स टेबल्स में वो सारे टेबल्स आ जाएंगे जिनको डिवाइड किया जाएगा 2 और 3 बेसिस पे या फिर उससे ज्यादा बेसिस पे भी डिवाइड किया जा सकता है। बट अगर उसको 4 या 4 से ज्यादा बेसिस पे डिवाइड किया जा रहा है तो वो डिफिकल्ट हो जाएगा मेनली मैनेज करना, क्योंकि उसमें काफी सारे एट्रीब्यूट्स आ जाएंगे फर्दर। ठीक है, मैं आपको शो करूंगा, वो अगली वीडियो में आपको शो करूंगा कि कौन से एट्रीब्यूट्स फर्दर और आ सकते हैं। So these types of tables are used much more than the one way table. तो इस तरह के टेबल ज्यादातर यूज किए जाते हैं। सो यहाँ पे आपको एक मैंने टेबल शो किया है। सबसे पहले तो देखो two way table. Two way table में in this table given below the table we express the number of students in the two categories boys and girls में हमने शो कर दिया। तो यहाँ पे देखो tables according to the marks and sex. So marks यहाँ पे 0 से 15, 15 से 30, 30 से 45 वही है, बट यहाँ पे मैंने देखो बॉयज एंड गर्ल्स में आगे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। पीछे जो हमने एक टेबल किया था उसमें तो सिर्फ और सिर्फ क्या थे, मार्क्स थे, बट यहाँ पे बॉयज एंड गर्ल्स में फर्दर डिस्ट्रीब्यूशन भी कर दी, 5 2 10 11 6 3। तो इस तरह से मैंने डिस्ट्रीब्यूशन की, इधर टोटल किया, इधर ये तो हमारे रोज का टोटल आ गया, ये ग्रैंड टोटल आ गया जो हमने पिछली वीडियो में टेबल के कंटेंट किए थे। तो कंटेंट में हमने ये बात की थी टोटल की, तो टोटल में ये तो रो के टोटल आ गए, ये ग्रैंड टोटल आ गए, ये हमारे पास कॉलम्स के टोटल आ गए। ठीक है, तो इस तरह से। तो आगे यहाँ पे है मेरे पास three way table. Three way table में यहाँ पे कहते हैं in this type of table whole data is distributed into three attribute such as. तो किस किस एट्रीब्यूट में हम डिवाइड करेंगे, सबसे पहले तो डिवीजन में, सेक्स में एंड रेजिडेंस, रूरल है या अर्बन है। तो इस तरीके से पूरे के पूरे टेबल को एक्सप्रेस किया जाएगा थ्री टाइप्स में। जैसे कि मैंने ऊपर टेबल बताया ना अभी, तो यहाँ पे बॉयज को फर्दर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा कि वो रूरल कितने हैं, वो अर्बन कितने हैं। तो रूरल वाले इधर लिख दिए जाएंगे, अर्बन वाले इधर लिख के इस डाटा को भी फर्दर आगे प्रेजेंट कर दिया जाएगा। जैसे कि 5 को प्रेजेंट कर दिया 3 2, 10 को प्रेजेंट कर दिया 5 5 3 एंड 3 प्रेजेंट कर दिया। तो इस तरह से इस डाटा को प्रेजेंट किया जाएगा और फर्दर फिर टोटल्स लगाए जाएंगे। तो इसी तरह गर्ल्स में भी किया जाएगा कि रूरल एंड अर्बन कितने हैं, इधर फिर ग्रैंड टोटल यहाँ पे आ जाएगा इसका, और इधर ये टोटल लगाए जाएंगे, नीचे टोटल लगाए जाएंगे। तो इस तरह से उसको प्रेजेंट किया जाएगा डाटा को। तो इस तरह के टेबल मैं आपको अगली वीडियो में प्रेजेंट करूंगा, दिखाऊंगा कि कैसे कैसे बनाए होते हैं, क्योंकि अभी हमारे टॉपिक आगे रहते हैं मैनीफोल्ड टेबल का। तो मैनीफोल्ड टेबल में मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या एट्रीब्यूट्स यूज किए जाते हैं वहां पे मैनीफोल्ड टेबल को बनाने के लिए। सो मेनली आप यहाँ पे चार्ट देखिए, यहाँ पे हमने यहाँ तक कवर कर लिया, हमारा बचा है मैनीफोल्ड टेबल। इसके बाद अकॉर्डिंग टू नेचर में हमारा प्राइमरी और सेकेंडरी बच गया है, तो इसको हम अगली वीडियो में देख लेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, अभी लाइक कीजिए नीचे। तो लाइक से क्या होता है कि मुझे थोड़ा सा इंस्पिरेशन मिलता है और मैं आपके लिए अगली वीडियो ज़्यादा बेहतर तरीके से बनाता हूँ, ज़्यादा मेहनत करके बनाता हूँ। और साथ में शेयर का बटन है, अपने दोस्तों को शेयर कर दो, ग्रुप्स में जो भी आपके ग्रुप्स बने हुए हैं अपने स्कूल फ्रेंड्स को शेयर करो, ताकि वो भी देख पाएँ इन videos को, इनका फ़ायदा ले पाएँ, बेनिफिट ले पाएँ। और नीचे कमेंट कीजिए अगर आपको कोई भी वीडियो और चाहिए, कोई भी टॉपिक और चाहिए, नीचे मुझे कमेंट कर दीजिए। और साथ में सब्सक्राइब बटन दबाइए अगर आप इस चैनल के साथ जुड़े रहना चाहते हैं, ज्वाइन करे रहना चाहते हैं, क्योंकि इसके रिलेटेड ऐसे ही सीरीज चलती रहेगी। स्टैट का पूरा का पूरा कवर कर दूंगा, साथ में फिर बिजनेस स्टडी स्टार्ट कर लेंगे, फिर अकाउंट स्टार्ट कर लेंगे। तो इस तरह से मैं सब्जेक्ट्स छोड़ूंगा नहीं, सब्जेक्ट्स लगातार हमारे चलते रहेंगे और कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहती है इस चैनल पर, जैसे कि कोई ना कोई अपडेट होगी तो अपडेट मिलती रहती है, तो उसके लिए भी इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। सो thanks for watching, अगली वीडियो में मिलेंगे।
b.com free coaching के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel free की पाठशाला को और साथ में बेल आइकन को दबाकर हर एक अपडेट सबसे पहले पाएं।